दोस्तों, यह कहानी लंदन की एक नर्स महिला की है जिसने एक ही साल में सात नवजात बच्चों की जान ले लिया। नमस्कार, आदाब, प्रणाम। मैं अभिषेक कुमार आपका स्वागत करते हैं हमारे चैनल RLGLORE में, और आप देख रहे हैं सच्ची घटना की एक नई एपिसोड के साथ एक नई कहानी। चलिए पूरी कहानी आप लोगों को बतलाते हैं विस्तार से। दोस्तों, इस कहानी में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहते हैं कि इस नर्स महिला का नाम lucy letby है और इसकी उम्र 33 साल है। दोस्तों, यह नर्स सीरियल killer है जो कई बच्चों की जान ली थी। इस नर्स को ऐसे बच्चों को देखभाल करने के लिए काम दिया जाता था जो समय से पहले जन्म लेते थे, जिनकी कंडीशन काफ़ी ख़राब होती थी और उनके बचने की संभावना बहुत कम होती थी। सबसे पहले उन बच्चों को ये नर्स ज़्यादा दूध पिलाती थी, जिसकी वजह से बच्चों की जान चली जाती थी। और कुछ बच्चे ज़्यादा दूध पीने से नहीं मरते थे तो उनको हवा का इंजेक्शन देकर मार डालती थी। यह नर्स बहुत सालों से नवजात बच्चों की हत्या कर रही थी। सबसे पहले इस नर्स ने 2015 में एक नवजात शिशु की हत्या की थी। उसके अगले साल 2016 में इसने एक ही साथ दो बच्चों की हत्या की थी और एक नवजात शिशु की हत्या करने की कोशिश की थी, जिसमें इसकी गिरफ्तारी भी हुई थी, लेकिन यह उस हत्या के गिरफ्तारी में बच गई थी। 2020 में फिर से नवजात बच्चों की हत्या करने के जुर्म में lucy letby को गिरफ्तार किया गया था, लेकिन वह फिर बच गई। बच्चों की हत्या करने के बाद सारे सबूत मिटा देती थी और वह कोर्ट में साफ-साफ इनकार कर देती थी कि उसने बच्चों की हत्या नहीं किया है, और वह कहती थी कि मैं बच्चों से बहुत प्यार करती हूँ, इस वजह से वह बार-बार बच जाती थी। लेकिन 2023 में जब उसने एक ही साल में सात नवजात बच्चों की हत्या किया तो उसको गिरफ्तार करके पुलिस ने उसके घर की तलाशी लिया तो बहुत सारी हॉस्पिटल का डॉक्यूमेंट मिला और डॉक्यूमेंट के साथ साथ एक लेटर मिला जिसमें लिखा था, मैं शैतान हूँ, मैंने यह सारे बच्चों की हत्या किया है। अपने बयान में lucy letby ने कहा था कि मुझे हॉस्पिटल वाले फंसाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कुछ देर बाद lucy letby ने कबूल कर लिया था कि उसने ही सभी हत्या किया है। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य मुझे किसी को ठेस पहुंचाना, किसी को तकलीफ पहुंचाना नहीं है, बल्कि आपको बताना है कि आप जहां भी रहें सुरक्षित रहें और अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।